परिदाबाद के प्याला गाओं कहुंचे यूपी के सियम यू गया दितेना दिवाली के तोहार पर छाया कोरोना का खत्रा वायरस के डर ने फीकी की बाजार की ओनक दुकानदारों को सता रही व्यापार कम होनी की चंता और दिवाली से पहले आम आदमी का निकला दिवाला पैटोल डीजल की कीम्टों में 35-35 पैसे का इजाफा कमेश्वल स्लेंडर के दामों में 266 रुपे की बढ़ होते हैं नमस्कार हर कबर हर्याना पर मैट्रो सिटी लेकर मैं हूँ आपके साथ संधित रेंजन सरकार फरिदाबाद के सेक्टर 15 कम्यूटी सेंटर में जेजेपी ने दिवाली पूजन किया इस मौके पर जेजेपी के युवा जिलाद्यर्श नलीन हुडड़ा ने कहा कि उन्होंने पूरे शेहर के लिए दिवाली पूजन किया है और माल लक्षमी से कामना की है कि वैगשर के लो भीनेश्वराय वर्दाय सुदर्फ्रियाय नम्नोरिष्य जिन्षावत माता दू कोधिकरित जेवत अल्यका श्रीभवनी जित्राता तिस गर दूमर रहे जिरी तारी रहे बत्री उंद महा दी वस्तु रादी वश्भो नहों रहे जिली तप्रिश्म प्रारी तेटू रादी वस्तु नहों रहे जिली सेट। तर लुकर में कि भुझा करते हैं अपने परिवार वालों के लिए पूजा करते हैं तो आज 몰라 एक जन्न één ञंता पार्टी जो हमारी यूवा टीम है उन्होंने सोच खर कि की फरेदा बाती हमारा अपना घर है फरिदाबाद वासी भी हमारे अपने परिवार वाले हैं तो क्यों ना हम आज दिवाली के शुरुवात फरिदाबाद के लिए पूजा करके करें ताकि हमारे शेहर में हमारे शेहर वासीों के लिए सुख सम्रिद्धी और उम्मती का एक महौल तेया था फरिदाबाद के सेक्टर 15 कम्यूटी सेंटर में जेजेपी ने दिवाली पूजन किया इसे मौके पर जेजेपी की जिला यूवा जिलादेव शिनलिल हुड़ा ने कहा कि उन्होंने पूरे शहर के लिए दिवाली पूजन किया और मा लक्षमी से कामना की है कि वे शहर के लोगों को सिक्सिम्रिदी दे और उन्हें सेहत मन बनाए राखे साथ हुनोंने का कि जेजेपी की टीम दुश्यंती चोटाला के नेतरत में समाज के लिए बर्चड़कर कारे कर रही है कोरोना में भी उनकी टीम ने चाहे मास्क वितरन हो यान सैनिटाइजर वित जंग जो है कारे करम हुआ और इस मौके पर जेजेपी की जूबा जिलाद्यक्ष नेलिन हुड़दा समेट तमाम दूसरे लोग मौजूद रहे और नेलिन हुड़दा ने का कि उन्होंने पूरे शहर के लिए दिवाली कूजन किया है और मालक्ष्मी से कामना की है कि वे श जैने टैजर वित्रण हर प्षेत्र में काम किया है कि वरिदाबाद के सेक्टर 15 कम्यूटी सेंटर में जेजेपी ने दिवाली पूजन किया इस मौके पर जेजेपी की युवा जिलाद्यक्ष नलिन हुड़दा ने शिकत के और तमाम जो हैं लोग पहुंचे और जेजेप की कारेकरतब इस दोरान मौजूद रहे नलिन हुड़दा ने कहा कि उन्होंने पूरे शहर के लिए दिवाले पूजन किया है और मालक्षमी से काम ना किया है कि सभी पर अपने किरपा बनाये रखें सेहत मंद रखें और उन पर अपना आशिरवाद बनाये रखें साथ ही उने का कि जेजेपी की टीम दुश्यंती चोडाला के नेतरत तुम्हें समाच के लिए बढ़ चड़कर कारे कर रही है कोरोना में भी उनकी टीम ने चाहे मास्क वित्रण हो या सेनिटाइजर वित्रण हर शेत्र में काम किया है कि देश्राइज हरन के सेंटर में दिवाली पूजन का कारे करम किया गया और कारे कर में जेजेपी के तमाम कारे करता और और युवा चिला नलीन खुड़ा भी मौजूद रहे उन्होंने पूरे शायर के लिए दिवाली पूजन किया और मालक्षी से कामना की कि लोगों पर अपने कृपा बनाये रखे साथ उन्होंने कहा कि जेजेपी की टीम दुश्यंत चोटाला के नेतरत तुमें बढ़ और फरिदाबाद में आवारा पच्चु का आतंक रुकने का नाम नहीं ले रहा से पर हर तरफ हावारा पच्चु गूंते नजर आते हैं जिससे लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है नौबत यहां तक आते हैं कि आवारा पच्चु के कारण कई लोगों की मौत हो चुकी है ताज़ा मावला फरिदाबाद के गाओ खीली का है जहां एक आवारा सांड ने बुजर्ग महिला को टक कर मार दी जिससे बुजर्ग महिला की मौत हो गई बता दे कि यह पूरी घटना सीसी टीवी में कैद हो गई तो तस्वीरे आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह से एक बुजर्ग महिला अपना काम कर रही थी तब ही एक आवारा पच्चु महिला ने जब उसे अपनी लाटी से अटाने की कोशिश की तो देख सकते हैं कि इस तरह से उसने बुजर्ग महिला को अपनी सींगों पर उठाया और उठा कर फैक दिया और इस पूरे मामले में बुजर्ग महिला की जो है मौत हो गई है लगातार फरीदाबाद को केटल फिरी बनाने का दावा किया जाता रहा है प्रशासन ये दावे करता है कि फरिदाबाद को कैटल फिरी बनाएगा लेकिन स्मार्ट सीटी की तस्वीर आप देख सकते हैं कि किस तरह के दावो पर जो है यहाँ पर हवा निकलती दिख रही है चाहे शहर की गल्यों की बात करें यहाँ सडकों के बाजारों के आवारा पशू का आतंक लगातार देखने को मिलता रहता है जहां सडक खासे आवारा पशू की वज़े से होते रहते हैं दूसरी तरफ आज जो तस्वीर आई है वो सन कर देने वाली तस्वीर है आपकी टीवी स्क्रीन पर देखे किस तरह से बुज़ूर्ग महिला को उठा कर यावारा पशू फैक देता है बुज़ूर्ग महिला की मौत हो चुकी है लेकिन प्रशासन जो है अभी भी कुछ सुनने को तयार नहीं है देखने को तयार नहीं है प्रशासन अभी भी लगातार अपनी आखे मूदे बैठा है तो कैटल फिरी का जो सिटी का दावा है वो कहीं न कहीं हवाई होता है दिख रहा है ज्यादा जानकारी के लिए पूजा शर्मा हमारे सहियोगी हमारे साथ जुड़ चुकी है पूजा जिस तरह से प्रशासन लगातार ये दावे करता है कि वो सिटी को कैटल फिरी बना देगा लेकिन जो तस्वीरे टीवी स्क्रीन पर हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं जगजोर देने वाली पूरी तस्वीर है और साफ बता रही है कि जो केटल फिरी के दावे हैं वो कितने हकीकत में दिख रहे हैं देखिए बिलकुँ फरीदाबाद में आवारा पश्यों का आतंक की जो समस्क्रा है वो बहुत लंबे समय से चली आ रही है लोग लगाता रिसकी शिकायत भी करते रहते हैं लेकिन कहीं न कहीं ये मुद्दा जो है प्रसाशन के लिए जन्परति निदियों के लिए गौण नजर आता है और जिसका खामियाजा जैसाब CCTV कैमराज में जो कैद हुई है तस्वीरों उसमें देख सकते हैं बुजर्ग महिला को बुगतना पड़ा ये महिला जो है खेडी गाओं में रहती है और अपने घर के बाहर बैठी हुई थी और जब इन्होंने ये आवारा पशु इनके नजदीक आया उन्होंने भगाने की कोशिश की तो आप देख सकते हैं कि कितनी बेदर्द तरीके से ह भावा में उच्छाल दिया और उसके बुजर्ग महिला गंभी रूप से घाय लो गई इस्थानिये लोग और परीजन मौके पर पहुंचे और उन्होंने तुरह तुरंत स्थानी अस्पताल में बुजर्ग महिला को भरती कराया लेकिन कुछ देर बाद भी बुजर्ग महि बच्चों को शिकार बना लेते हैं लेकिन उसके बावजूद भी जो नगर निगम प्रसाशन है उसके लिए यह समस्या कोई इतनी बड़ी समस्या नहीं है जिसका संग्यान लिया जा लेकिन कहते हैं कि साप निकल जाने के बाद प्रसाशन लकी पीटता नजर आता है तो यही गटना गटेती तो उसके बाद निर्देश दिये गए स्थानिये जन प्रतिनी दीते की आवारा पशू को लेकर नगर निगम अधिकानियों के साथ बैठक की जाएगी ताकि इस तरह की गटना की पुन्रा विरती ना हो देखिए बड़ा दुखत विश्या है कि एक बुज तो ऐसे में और जब की कोई पहला मामला नहीं है इससे पहले भी इस तरह के हाथ से हो चुके हैं लेकिन अब देखने वाली बात यह होगी कि इन हाथ सों से नगर निगम प्रताशन कोई सबख लेता है या नहीं क्योंच इस घड़ना के बाद में प्रशासन की तरफ से कोई प्रतिक्रिया आई क्या कुछ उनके बात्चीत होने की कोशिश की गई क्या कुछ कहा उन्होंने हाला कि आज क्योंकि सरकारी अफकाश था हर्याना दिवस्ता इसलिए जो सरकारी काराले बंद थे तो जरूर जो है नगर निगम आयुक्त के संग्यान में यह मामला जरूर आया होगा लेकिन मीडिया को अधिकारिक तोर पर इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है नहीं इस बात पर चिंता व्यक्त की गई है कि आवारा पशुओ का तक इसकदर व्याप्त कि अब वो जान लेवा साबित हो रहे है तो ऐसे में ये एक बहुत गंभीर विशह भी है कि एक महिला की बुज़र महिला की जान चली गई आवारा पशुओ को लेकर जो लापरवाही नकर निगम प्रसाशन द्वारा बरती जा रहे है लेकिन उसके बावजूदी अभी भी सबक लेने को प्रसाशन तयार नहीं है तो ऐसे में जन पिरती निदियें जो उनकी जिमेदारी बनती हैं कि वो अधिकारियों को सोती नीन से जगाएं ताकि इस तरह कोई और आवारा पशुओ के कारण काल के ग्रास में ना समा सके जी बुजा लगातार देखा जा रहा है ये तो एक तस्वीर है जो हमारे सामने है लेकिन इससे पहले भी कई जो हाथ से हैं वो घटते र पैखे लेते हैं वाहन दरुगटनाया ग्रस तो याता है इस इन से देखिए अक Sari होता है कि जब बजार की अगर 빼 industry लोको को आंग कर देते हैं इसके पीछे एक अगर इंसानियत का पहली देखें तो एक पहली ये भी कि गोशाला हें बनाई हुई है लेकिन नगर निगम प्रसाशन इन गोशालाओं में इन आवारा पश्यों को नहीं बेचता है जिसके कारण ये इनके खाने पीने की कोई विवस्ता नहीं होती है तो खाने की तलाश में ये आवारा पश्यों गली महलों में बजार में जहां कूरा जमा रहता है वहां पर खाने की तल बच्चों को भी नहीं वक्षते क्यों कि वह अचानक जिनके सामने अवारा पशू आ गए हो और उसकी वज़े से उनके वहां का संतूलन बिगड़ गया और उन्हें अपनी जान से हाथ दोना पड़ा और बानगी देखिए कि यह एक बड़े हाथ से को आमंतरन दे सकते हैं मतोड़ पर तेज घती से वहानों का आवा गमन रहता है चाई बार ऐसी श्थिती सटी देखे गई हा कि यह आवारा पश्याव गुफान गुफ अंदेरा वोन सट्कों पर होता है तो ऐसे में वाहन चालकों को कई बार ये आवारा पशु दिखाई नहीं देते और अचानक से सामने आ जाने के कारण बड़ा हाथसा भी हो जाता है तो अपने आप में कई बड़े सवाल खड़े करता है कि इस सारी स्थिती से नगर निगम अधिकारी भली बाती परिचेता है लेकिन प्रसाशनिक अधिकारी इस मामले को उतनी गम भीरता से नहीं लेते हैं और केवल सड़क पानी सीवरे जैसे मुद्धो पर बात करके इतिश कर लेते हैं लेकिन जरूर आज एक महिला की जान गई है कावारा पशु के कारण और हो सकता है कि बविशे में भगवान ना करेगी किसी और को ये अपने काल के ग्राव से समाई इस तरह से चलिए बहुत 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 शुक्रिया है यहां पर बिल्कुल सही बात है सिर्फ विकास जो है वो नाली या सडको या फिर पानीदा की सीमित नहीं है विकास में ये भी जरूरे कि लोग कितना सुरक्षित है और जिस तरह से आपको हमने तस्वीरे दिखाई वो कहीं न कहीं निगम प्रशासन पर भी सवाल खड़े करता है बढ़ते आगे फरिदाबाद मे आजादी के अमरित मौसव की श्रंकला में हर्यान वीवस की पूर संध्या पर हस्वीपी कॉन्वेंसें सेंटर में सेक्टर बार में आयुजत कारेकरम में पहुँचे केंदरी राज्य मंत्री क्रिशन पाल गुजर हर्यान के कैबिनेट मंत्री मूलचन शर्मा विधायक रा आत्रम और देश भक्ति के गीतों के साथ कारेकरम की शुरुवात की गए तो आज जो है हर्याना दिवस है और हर्याना दिवस के पूर्व संध्या पर कई कारेकरम आयुजत के गए थे इसी कडिमे फरिदाबाद में आजादी के अमरित मौसव की श्रंखला में भी हर्याना दिवस के पूर्व संध्या पर एचेस वीपी केंवेंशन सेंटर सेक्टर बारा में आयुजत कारेकरम में जो है पहुँचे थे केंजरी राज्यमंत्री किशनपाल गुच्चर हर्याना के कैबिनेट मंत्री मौलचन शर्मा विधायकर राज्यश नागर और तमाम अधिकारी वीज दुरान मौजूद रहे वही दीप प्रजुलनकर वंदे मातरम और देश भक्ती के गीतों के साथ कारेकरम की यहाँ पर शुरुवात की गई थी और यहाँ रुख रहे हैं छोटे जब्रेक के लिए कहीं मत जाएगा जल्द होंगे हासे खबरें जो सवाल भी है और जवाब भी खबरें जो आज भी है और कल भी सुलकते सवालों से बदलते खबरों की माहने खबरों की नजर और नजर्य को पहचानना उसे आप तक लाने की जिम्हत्यारी भरोसा जो जो जोड़ता है खबरों को एक चेहरे से नवस्तार मैं हुझ सुन्दर सुलंकी और अब आपकी आवाज नहीं होगी अनसुनी हर खबर हर याना मारे खबर मारा चैनल कोई भी MCB लगाने से ऐसा आपके घर के साथ भी हो सकता है इसलिए लगाएं सिर्फ माइक्रोटेक MCB और RCCB जो आपको बचाएं शॉर्ट सर्केट, ओवर्लोड और शॉक से माइक्रोटेक MCB टेकिं सेफटी तो देनेक्स लेवल हमने बनाया, किट से खबरे जो जोड़ती हैं आपको देश दुनिया से खबरे जो आपकी आवाज बंक क्याप्राप्ती है शासन प्रिशासन से खबरों के तेवर जफ्तार और सच को लेकर आ रही है आपके बीच फर वो खबर जो जुड़ी हो आप से गाउं की गलियों से सक्ता के गलियारे तक आपकी आवाज बनेगी हमारी मुहिए हर खबर हर्याना मारे खबर मारा चैनल आजादी की नई उमक उकाया फ्रीडम के साथ ग्यारा करोड से भी ज्यादा भरकियों का भरोसा उकाया एलेक्रिक वी ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से स्वागत हैं बढ़ते हैं खबरों में आगे और बात करते हैं सोनिपत की जहां जीले में तेजर अफतार का कहर देखने को मिला दरसल सोनिपत के गाउं पलड़ा के पास तेजर अफतार ट्रेक्टर ने फुट पात पर चल रहे दो चातरों को कुचल दिया इसके बाद दोनों चातरों की मौके पर ही मौत हो गई सुचना के बाद राय थाना पुलिस मौके पर पहुंचे और चातरों के शवो को कबजे में लेकर पोस्ट मौटम के लिए अस्पताल में भेजा वहीं आज से के बाद ट्रेक्टर चाला को फरार बताय जा रहा है पुलिस पूरे मामले की चांच कर रही है तो सोनीपत में तेजर रफतार का कहर देखने को मिला है सोनीपत के गाउं पलड़ा के पास तेजर रफतार ट्रक ने फुट पाथ पर चल रहे दो चात्रों को कुछल दिया चात्रों की इस दोरान मौके पर ही मौत हो गई सूशना पुलिस को दी गई और राय थाना पुलिस मौके पर पहुँची जिसके बाद शवो को कवजे में लेकर पोस्टमॉटम के लिए अस्पता ने विजवा दिया गया वहीं हास्से के बाद ट्रेक्टर चालक मौके से फरार बताये जा रहा है पूरे मामले की जाच में पुलिस जुट चुकी है तो तेजर रफतार का कहर जो है सोनीपत में एक बार फिर देखने को मिला है सोनीपत के गाउं पलडा के पास तेजर रफतार ट्रेक्टर ने फुट पार पर चल रहे दो छात्रों को कुचल दिया और इस हास्से में दोनों छात्रों की मौके पर ही मौत हो गई बताया जा रहा है कि दोनों छात्रों फुट पार पर जा रहे थे और पीछे से ये ट्रेक्टर तेजर रफतार में आया और छात्रों को अपनी चपेट में ले लिया गाउं के उड़ा में एक्सिडेंट हो गया है जो हम वहाँ पर जुत्रा पार मुकर पोचे कर दोनी कर रहे हैं तो ही फरिदाबाद के मैट्रो चौक पर एक महिला ने हाई वोल्टेज ड्रामा शुरू कर दिया जिसके चलते देखते देखते महां लोगों की भीड जमा हो गए दरसल महिला जैसे गाड़ी के आगे खडी होकर हाई वोल्टेज ड्रामा कर रही थी वो गाय एक एक यद्धियो ती जिसमें ड्रामा कर रहे मüngय की बैठी थी इने विल्ट इसकी अपनी में घानेता कर दिया पूजा शर्मा अमारे से सहींगे हमारे साथ जुठ चूए है पूजा महिला ने Highgaritis ड्रामा किया गाड़ी के आगे ये ड्रामा किया गया क्योंकि एक जो टीम थी वो महिला की बेटी को लेका जाए थी बेटी ने साफ कह दिया कि उसे अपनी मा के साथ नहीं जाना अपडेट है क्या कुछ जानकारिया आपके पास में इस से जुड़ी है तुन्दीट ये फरीदाबाद के मेट्रो चॉप का मामला है और जिस तरह से तफिरों में दिखाई दे रहा है कि एक महिला जो है वो काफी शोर मचाती हुई दिख रही है दरसल जो गाडी में सवार है वो उक्त महिला की बेटी है जो एंजियो की टीम द्वारा रेस्क्यू करके यहां पर उसको ले जाया जा रहा है यहां से और जो बेटी है महिला की वो जाने से पूरी तरह से अपनी मा के साथ इंकार कर यहां बड़े चैनी आरोव अपनी मा पर लगाएं है बेटी ने बताया मीडिया से बातचीत करते हुए कि जोसकी मा है पने वह बात जीवन गता क्यवाजी जीवन को लेकर बहु कई कि उसकी मदर ने दूसरी शादी कर ली और जो उनके सौतेला पिता था वो उसके साथ दोवशपूर दुशकरम कर चुका है और ऐसे में लड़की काफी बहबीत थी और जब इसकी सूचना NGO को मिली तो उन्होंने तुरंट लड़की से संपर्क किया और जब वे उस लड़की को अपने साथ ले जा रही थी NGO की टीम तो उक्त यूवती की माँ वहाँ पर पहुच गई और उन्होंने काफी वहाँ पर शोर मचायए और जो NGO की टीम थे उसको अपनी बेटी को ले जाने से भोग रही थी वहीं जो बेटी थी वो भी सीधे तोर पर मना कर रही थी कि उसे अपने फोतेले पिता से खत्रा है और वे किसी भी हालत में वहां से जाना नहीं चाहती है तो हला कि पूरा दिन ये पूरा मामला फरीदाबाद में जर्टा का विशेय बना रहा है कि मेट्रो चौक अपने आपने काफी व्यस्ता मेरिया माना जाता है हला कि स्थानिय पूलिस भी मौके पर पहुच गई थी और पूलिस सारे मामले को समझते हुए और जो यूपती है वो कि जो आरोग संगीन आरोग उसमें अपनी माँ पर लगाए है फिलहाल उनकी पुष्टी करने के लिए पूष्टाच में जुटी हुई है तो पूलिस की तरफ से क्या कुछ करवाई की जा रही है और जो एंजियो महिला की बेटी को लेने पहुची थी उनकी तरफ से क्या कुछ बयान सामने आया है देखें एंजियो की तरफ से सीधे तोर पर कहा गया है कि जो यूपती है जो बच्ची है उसके सौतेले पिता ने बच्ची के साथ दो साल पहले जब बच्ची नावालिक थी तो उसके साथ दुश्करम किया था और जो महिला है उसका दूसरा पती जेल में और बे अपनी बच पर जो आरोप लगे हुएं उन्हें देखकर वो बिल्कुल नहीं चाहती थी कि बेटी अपनी मां के साथ रहे वहीं जब पुलिस को इसकी सूचना मिली तो क्योंकि यह इस तरह का गंभीर मामला है तो पूरे मामले की पुलिस तफ्टीश करने के बाद ही कुछ अधिकारिक तो पर बियान दे पाईगी ऐसा पुलिस के अधिकारियों ने कहा है तो फिलहाल पुलिस ने अधिकारिक तो पर अभी कोई बयान जरूर नहीं दिये हैं लेकिन पूरा मामला क्या है उसको समझने की जरूर पुलिस कोशिश कर रही है ताकि कोई पक्ष ऐसा ना हो कि कि किसी झाल झाल